महा भारत से जुड़ी कई कथाएं प्रचलित हैं। इन कथाओं में जीवन को सुखी बनाने के सूत्र बताए गए हैं। यहां जानिए एक ऐसी कथा जिसका संदेश ये है कि हमें अधर्मी लोगों से क्यों दूर रहना चाहिए। प्रचलित कथा के अनुसार कौरव और पां और द्रॉपदी भीश्म पिता महसे मिलने पहुँचे। भीश्म पांडवों कुदर्म अधर्म की नीतियों की और ग्यान की बाते बता रहे थे। तब द्रॉपदी ने कहा कि पिता महाज आप ग्यान की बातें कर रहे हैं। लेकिन जिस दिन भरी सभा में मेरा चीरहरन हो रहा था, आप भी वहां थे, तब आपका ये ज्ञान कहा गया था, आप उस समय चुप क्यों रहे, मेरी मदद क्यों नहीं की, आपके सामने अधर्म हो रहा था, लेकिन आप कुछ भी क्यों नहीं कर सके, भीश्म पिता मैंने कहा कि पुत्री मैं जानता था, एक दिन मुझे इ ऐसा अन खाने की वजह से मेरा मनमस्तिष्क दुर्योधन के अधिन हो गया था, मैं ये सब रुगना चाहता था, लेकिन दुर्योधन के अन ने मुझे रुग दिया और ये अनर्थ हो गया, द्रौक्ती ने कहा कि आज आप ज्यान की बातें कैसे कर रहे हैं, भीश्म ने भीश्म की ये बातें कर पा रहा हूं, भीश्म की ये बातें सुनकर जौक्दी संतुष्ट होगी और उसने भीश्म पिता महक को प्रणाम किया